ए, मम्मी कुचल जी। दिखाना अपना पैर मम्मी दोनों दिखाना। और देखो मम्मी यहाँ देख लो।
नहीं लगा है हम देखे हैं। नहीं है।
और मम्मी अपना दिखा अपना दिखाना।
कुछ भी नहीं है।
अरे पीला था स्नेल था।
Hello friends, good morning, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप लोग? और ये वीडियो है जब मैं मायके गई हुई थी जिस दिन मैं ससुराल से दिवाली के बाद जब आ रही थी उसी दिन का है। मैं आ गई थी अपने मायके और यहाँ सुबह के अभी साढ़े ग्यारह हो रहे होंगे और हम लोग मार्केट जा रहे हैं। मार्केट में कुछ काम था, आ, मुझे डॉक्टर के यहाँ जाना था और मेरी बहन जो है वो मेरी बेटी के लिए कपड़े लाए हुए थे तो उनको वापस करना था। दो कपड़े था तो एक बहुत ही बड़ा हो रहा था और एक थोड़े छोटे पड़ रहे थे, क्योंकि इसकी लंबाई इतनी है ना कि कपड़े लो तो या तो छोटे ही हो जाते हैं और छोटा समझ के थोड़ा बड़ा करो तो बड़ा ही हो जाता है। तो वही वो उसको वापस करने जा रही थी और मैं डॉक्टर के यहाँ अपने आप को दिखाने जा रही थी। मुझे जो थी छींक वाली दिक्कत है उसी के लिए मैं वहाँ से, मैं जहाँ रहती हूँ ना वहाँ दो ढाई साल से मैं दवा करा रही हूँ। आराम तो रहता है लेकिन अगर कभी कभार दवा नहीं आ पाता है, गैप हो जाता है दो या तीन चार दिन का, तो छींक आराम नहीं होता है, फिर शुरू हो जाती है। तो इस वजह से मम्मी ने कहा कि यहाँ एक होम्योपैथ डॉक्टर हैं, वो भी अच्छी दवा देते हैं, जाओ एक बार उनके यहाँ दिखा लो। तो मैंने सोचा चलो यहाँ भी दिखा लेती हूँ और देखते हैं कि क्या बताते हैं ये। और ये हम लोग ना मेन मार्केट से नहीं जा रहे थे, जैसे मार्केट जाते समय बीच में ये रास्ता पड़ता है, बीच में से रास्ता कट जाता है। ये हम लोग के यहाँ मेरे मायके में जो थाना पड़ता है ना, उधर से ही, उधर ही ये रास्ता जाता है। तो उस रास्ते से हम लोग जा रहे थे क्योंकि छठ के वजह से ना बहुत भीड़ थी। छठ के एक दिन पहले का है जब हम लोग आए थे ससुराल से, मैं जब मायके आई हुई थी तो उसी रास्ते से हम लोग जाते थे क्योंकि मार्केट में बहुत भीड़ हो, बहुत भीड़ हो गई थी। जितने जैसे छठ के लिए ना जो सामान वामान फल वल जो बेचते हैं उस वजह से उसके लिए फिर जनरल स्टोर की दुकानों पे मतलब बहुत भीड़ हो, होती है। तो इस वजह से हम लोग इधर से ही जा रहे थे। और ये जो सामने जस्ट एकदम सामने सीधे जो दिख रहा है ना, वहीं एकदम पास ही में यहाँ का थाना पड़ता है, थाना है। तो हम लोग यहाँ पे जा रहे थे। और यहाँ ना डॉक्टर के यहाँ भी हम लोग गए थे, उतनी भीड़ नहीं थी, सिर्फ पाँच या छः मरीज होंगे, लेकिन डॉक्टर इतने अच्छे थे ना, इतना आराम से देख रहे थे, मतलब आपकी जो भी प्रॉब्लम है पूरे इत्मीनान से सुन रहे थे और समझ भी रहे थे और ध्यान से देख रहे थे। जब डॉक्टर ऐसे हो ना कि जब आपकी बातें अच्छे से सुनते हो तो आपको तो जैसे लगता है ना कि हाँ डॉक्टर मेरी जो भी प्रॉब्लम है अच्छे से समझ रहे सुन रहे हैं, उस हिसाब से अपनी जो भी दवा है देंगे तो अच्छा लगता है। और वहाँ से आने के बाद हम लोग यहाँ आ गए थे इधर खेत की तरफ घूमने।
मैं जब भी आती थी ना मायके में तो सोचती थी कि मतलब जाऊँगी घूमने, क्योंकि मैं घर पर ही रह जाती, कहीं घर से निकलना भी नहीं होता है मेरा। तो इस बार हम लोग सोचे चलो कहीं घूम आते हैं, घर में ससुराल में जाओ तो भी घर में ही पड़े रहना है और यहाँ आओ तो और फिर तो इस वजह से हम लोगों ने सोचा चलो कहीं बाहर चलते हैं। तो वही हम लोग शाम को जैसे मार्केट से जब हम लोग आए थे तो चार या साढ़े चार हो गया था घर आते आते। उसके बाद हम लोग यहाँ आ गए थे घूमने के लिए। इधर मेरा खेत भी पड़ता है और यहाँ ये जो बागीचा दिख रहे हैं ना आप लोग, बहुत बड़ा बागीचा था, बहुत बड़ा। लेकिन और ये यहाँ के भगवान हैं, मतलब देवता हैं, जो भी हों मुझे पता नहीं है, लेकिन यहाँ इनकी पूजा होती है। और जो भी इस बागीचे में आता है ना, इनके पैर छू छू लेता है, तब अंदर बागीचे में प्रवेश करता है। और ये बागीचा बहुत बड़ा बागीचा था, कई एकड़ में था, लेकिन आजकल लोग ना पेड़ हरे हरे पेड़ काट के लोग या तो घर बना ले रहे हैं या तो खेती करने लग रहे हैं। तो वही हाल यहाँ का भी है। मतलब इतना घना बागीचा था और इतना बड़ा था ना कि क्या बताऊँ, और देख के इतना अच्छा लगता था जब घुस यहाँ बागीचे में घुसिए तो। लेकिन अब लोग काट के लोग खेत पेड़ ओड़ काट के खेती करने लगे हैं, तो उतना अच्छा नहीं लग रहा था। और यहाँ मैं करीब बारह तेरह साल बाद आई थी। हम यहाँ कभी कोई काम तो होता नहीं है कि आदमी आए, वैसे हम लोग आए थे तो मन हुआ था कि चलो घर में ही तो रहना है, थोड़ा बाहर खुली आसमान के नीचे घूम लेते हैं। और गाँव में जो गाँव की हरियाली होती है, जो पेड़ पौधे होते हैं ना, वो देख के मन खुश हो जाता है। तो इस वजह से हम लोग चले आए थे घूमने। और ये ये जो देख रहे हैं ना, ये जो धान की कटाई हुई, ये सारे मतलब बता रहे हैं ना, सारे बागीचे थे, लेकिन देखिए कैसे लोग काट के पेड़ और खेती करने लगे हैं। इधर मतलब मेरा जो गाँव है ना, गाँव के मतलब पूरे गाँव के लोगों का, माने कुछ ही लोगों का नहीं होगा नहीं होगा तब थोड़े मतलब पूरे लोगों का थोड़े थोड़े बागीचे छोटे छोटे करके हैं, मतलब कुछ कुछ पेड़ सबके हैं। मेरा भी है यहाँ पे बागीचा, मेरा भी है और खेत भी है यहाँ पे। तो वही हम लोग आए थे घूमने और घूम यहाँ आने के बाद घर जाते जाते बहुत अंधेरा हो गया था। और अब यहाँ हम लोग अपने खेत के पास आ गए थे। जो इस साइड हरियाली दिख रही है पीला पीला, वही हम लोग का खेत है। तो यहाँ से, और ये गन्ने का खेत है, यहाँ से घूम घूम के घूमने के बाद फिर हम लोग घर चले जाते हैं। और घर जाने के बाद फिर अगले दिन, अगले या एक दिन बाद सुबह के छठ के सुबह हम लोग यहाँ वापस चले आते हैं जहाँ मैं रहती हूँ। तो ये उसी दिन का क्लिप है और ये मेरे बाबा हैं। और अब हम लोग जा रहे हैं, आ रहे हैं मतलब यहाँ जहाँ हम लोग रहते हैं। तो मैंने यहाँ, मैंने थोड़ी सी क्लिप यहाँ की रिकॉर्ड कर ली थी और ज़्यादा मैं नहीं कर पाई थी। और जिसे आने के टाइम अच्छा नहीं लगता है ना तो मन भी नहीं होता है। मैंने अपनी बहन से बोला था तो वही थोड़ी सी रिकॉर्ड कर ली थी। और ये रास्ते की क्लिप मैंने थोड़ी सी ऐड कर ली थी इसमें। तो चलिए आप लोग देखिए।
और रास्ते में आते समय बच्चों को भूख लग गई थी तो यहाँ रास्ते में एक ढाबे पे हम लोग रुके थे, ये वहीं की क्लिप है।
आस्था।
और हम लोग तो खा के आए थे थोड़ी बहुत, मन तो नहीं होता है सुबह सुबह था, साढ़े आठ बजे करीब हम लोग निकल लिए थे और शाम को साढ़े छः या सात बजे हम लोग पहुँचे थे यहाँ अपने घर पे। तो वहीं का ये क्लिप है। और हम लोग साढ़े छः बजे करीब आए थे शायद, नहीं पता टाइम मुझे। और उसके बाद से ना घर की हालत देखने लायक थी। सामान तो अपनी जगह पे सही था, जहाँ मैं रख के गई थी ठीक। मैं मतलब ज़्यादा फैला के नहीं जाती ताकि आने के बाद ज़्यादा काम ना पड़े। लेकिन धूल से बहुत भर भर गया था घर। पता नहीं कहाँ से आ जाती है खिड़की बंद करने के बावजूद भी, शायद दरवाजे के नीचे से। और ये देखिए पौधों का हाल। पौधों के लिए हम लोग व्यवस्था करके गए थे, जैसे ना बालकनी में नीचे होल है तो उसको हम लोगों ने बंद करके पानी थोड़े भर दिए थे और पौधों को उतार के नीचे रख दी थी। लेकिन फिर भी पौधे सूख गए थे, दस बारह दिन बाद तो सूख ही जाएँगे। और उसके बाद से फिर हम लोगों ने पानी उनी डाल दिए थे पौधों में। और उसके अगले दिन ही, अगले दिन ही क्या रात को ही खूब हरे भरे हुए थे। ये देखिए कितनी मिर्ची आई है और ये ना गोल वाली मिर्ची है, बहुत तीखी होती है। और शिमला मिर्च भी हम लोगों ने लगाए हुए हैं। शिमला मिर्च लाल, हरा और पीला तीनों कलर की शिमला मिर्च हम लोगों ने लगाए हुए हैं। और उसके बाद से हम लोगों ने रात हो गई, ये अगले दिन का है, देखिए मेरे अरबी के पत्ते। और रात हो गई थी ना तो मैं सफाई बस वही झाड़ू पोछा करके चद्दर उद्दर बदल दी थी। और अगले दिन जो भी काम करना था मैंने किया था। घर से आने के बाद काम बहुत हो जाते हैं, कितना भी कपड़ा उपड़ा साफ़ करके लाओ फिर भी धुलना तो पड़ ही जाता है। तो बहुत सारे काम हो जाते हैं, किचन साफ़ करना है, किचन भी बहुत गंदा पड़ा था। वो जो किचन में पंखी लगी हुई ना, वो तो खिड़की खुली ही थी तो उसी रास्ते से धूल वगैरह आया हुआ था, तो इस वजह से बहुत गंदे हुए थे। किचन सबसे ज़्यादा गंदा था। और ये देखिए कितनी हरियाली हो गई ना, पौधे देख के लग ही नहीं रहा था कि हाँ मतलब बचेंगे, सूख जाएँगे, लेकिन पानी डालने के बाद बहुत अच्छे हो गए थे। लेकिन हाँ तुलसी माता तो पूरी सूख गई थी। हाँ, पत्ते तो पौधे पेड़ दे, तुलसी माता के पेड़ देख के लग ही नहीं रहा था कि हाँ मतलब फिर हरा भरा होगा, लेकिन पानी डालने के बाद थोड़े थोड़े अभी उसके पेड़ अभी हरे थे, पत्ते सूख गए थे तो फिर सही हो गई हैं। और इधर देखिए भी शिमला मिर्च है। तो यही थी मेरी वीडियो, अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और कमेंट भी करें। तो बाय, thank you.